ये जीवन के अलग-अलग बढ़ाओ, ये सूरज के चक्रों के साथ तालमेल में हैं, जो लगभग सवा 12 साल के होते हैं। हर सूरज के चक्र पर आपके जीवन के चक्र को बदल जाना चाहिए। अगर आप अपने बच्चों में ये जागरूखता ले आएं, तो वो इनके साथ कहीं जाधा बुधिमानी से लिपनेगे। बस एक पीड़ी पहले तक ही आपको शादी, बच्चों और बागी सब के बारे में बहुत कुछ सिखाया जाता था। अब हमारी शिक्षा प्रणाली बस यहाँ उद्योग और व्यापार की सेवा के लिए है, इंसानों की सेवा के लिए नहीं। हमारी शिक्षा बहुत बढ़िया इंसान बनानी के लिए नहीं है। यह सिर्फ मैनेजर, सुपरवाइजर, डॉक्टर, इंजीनियर बनानी के लिए है। आप बस आर्थिक मशीन का एक छोटा सा पुर्जा हैं, जो काम कर रही है। तो कल सुबह बढ़े पैमाने पर शिक्षा प्रणाली को बदलना ममकिन नहीं है। पर आप अपने और अपने बच्चों के लिए से बदल सकते हैं, अगर आप इच्छुक हो। वनाश्रम धर्म जैसी एक चीज हुआ करती थी, जो जीवन के चार पड़ावों के लिए एक इनसान को तैयार करती थी। पैदा होने से बारह साल तक बाले अवस्था कहलाता था। उस दौरान एक बच्चे को कुछ नहीं करना चाहिए, उसे बस खाना, खेलना और सोना चाहिए, कोई ABC नहीं, कोई 123 नहीं, कुछ नहीं। क्योंकि दिमाग के एक खास आकार तक खिलने से पहले, उसमें किसी बी तरह की जानकारी भरना या कोई उद्देश डालना, उसमें किसी बी तरह का उद्देश डाल देना, उसके पूर्ण आकार तक विकसित होने की संभावना को खत्म कर देगा। भारत में शायधर जगा आम के किसानों में एक विशेश प्रक्रिया होती है आप देखेंगे कि अगर आप आम के पौधे लगाएं तो दूसरे साल तक कसल में आम के पेड़ या पौधों में फूल आने लगते हैं आपने इस पर गौर किया हैं? दूसरे या तीसरे साल में पक्का वो फूलों से लदा होगा तो जागरु काम का किसान जनवरी फरवरी के महीने में जाकर सारे फूल तोड़ देगा ताकि वो कभी फल न बने पर अगर आप एक तिमाही बैलेंस शीट रखने वाले आदमी हैं तो आप फूलों को गिनेंगे और कहेंगे ठीक है यहां मैं देड़ सौ आम देख रहा हूँ देड़ सौ आम गुणे दस रुपे पंद्रा सौ प्रती पेड़ मेरे पास दस हजार पौधे हैं आप उनमें फल लगने देंगे वैसे भी उनमें बहुत अच्छे फल नहीं आएंगे शायद फल आ भी जाएं पर अगर आप ऐसा करेंगे तो वो पेड़ कभी अपने पूरी आकार तक विकसित नहीं होगा यह कभी अपनी पूरीक्षवता नहीं पाएगा तो पौधों के लिए भी हमें यह पता है तो फिर ऐसा क्यूं है कि बच्चों के लिए हमें नहीं पता हमें पता है पर हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा पडोसी के बच्चे से थोड़ा बहतर हो जाए यह हमारी बड़ी गंभीर बिमारी है हमारी समस्य यह है कि हमारी पडोसी के बच्चे पहले से ही कह रहे हैं तीन साल का बच्चा कहता है मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूं तो इसका मतलब है कि आप पूरी दुनिया को बीमार देखना चाहते हैं एक तीन साल का बच्चा अगर वो कहता है में एक डॉक्टर बनना चाहता हूँ तो सब लोग अब हरे मेरे पडूशी का बेटा डॉक्टर बनना चाहता हूँ सुनो तुम क्या बनना चाहते हो मुझे नहीं पता कुछ तुक हो यह शिक्षा प्रणाली की बिमारी नहीं है यह वो बिमारी है जो समाज में घुश चुकी है शिक्षा प्रणाली तो बस उस जरूरत को पूरा करना चाह रही है एक बार ऐसा हुआ मैं चन्नाई में एक कारेकरम कर रहा था और हुआ कुछ ऐसा कि हम लोग कुछ शेरिंग करने के लिए कह रहे थे एक आदमी एक बड़ा दुखी चहरा लिए वो बोलते हैं मेरी बेटी अपना होमवर्ट नहीं करती मैं उसके भविश्ची के लिए बड़ा चिंतित हूँ उसका क्या होगा मैं कैसे उन्होंने इतनी सारी बाते कहीं मैंने सोचा शायद उनकी लड़की कॉलेज जाने वाली होगी उसे कोई समस्या होगी ठीक है तो मैंने पूछा आपकी बेटी कितने साल की है उन्होंने का साड़े चार साल की अरे मैंने का अरे बेवकूफ पहली बात तो उसे स्कूल ही नहीं जाना चाहिए अब आपको चिंता हो रही है कि वो अपना होमवक नहीं करती है और आपको उसके भविश्ची की चिंता है उसे कैसी नौकरी मिलेगी, कौन उससे शादी करेगा इसलिए हमें समाज में इस चलन को बदलने की जरूरत है कम से कम आपके जीवन में कि आपके बच्चे प्रॉड़क्ट्स नहीं है वो कब कुछ उत्पादन करेंगे, नहीं सबसे पहले आपको समझना चाहिए कि आपके बच्चे आपके माध्यम से आएं वो आप से नहीं आएं, वो आपके नहीं है, वो आपके माध्यम से घुजर रहे हैं आपको अपने सभाग्य की तारीफ करनी चाहिए कि वो आपके माध्यम से आएं बस इतनी सी बात है, ये मत मानिये कि वो आप से आएं आपका उन पर कोई अधिकार नहीं है आपका काम उनकी सुरक्षा करना, उनका पालन पोशन करना जब तक कि वो एक निश्चित स्थान तक नहीं पहुँच जाते, जब तक कि वो खुद नहीं समझ जाते कि ये कैसे करना है, बस इतना आपका काम ये देखना नहीं है कि आप उनसे कितना नहीं चोड़ सकते हैं क्या कलवे आपके वेपार को आगे बढ़ाएंगे क्या वो चीजें करेंगे जो आप करने में असमर्थ हैं नहीं ये इस बारे में नहीं है तो ये वर्ण आश्रम धर्म इस तरह था 12 साल पर आपकी बालावस्था खत्म हो जाती थी, अब आपका ब्रह्मचर्य शुरू होता था, 12 से 24 तक. 12 साल का अनुशाशन और सीखना, तो इससे पहले कि आपको शिक्षा से शक्ती मिले, आपको हमेशा ब्रह्मचर्य में दिख्षित किया जाता था. ब्रह्मचर्य का मतलब है कि आप ब्रह्मधन का मतलब है परमसत्या, चर्य का मतलब है मार्ग, आप परमतत्व के मार्ग पर हैं, इसका मतलब आप हिस्सों में नहीं पटना चाहते, इसका मतलब आप तुम और मैं के मार्ग पर नहीं हैं, आप पून समावेश के मार्ग पर हैं हर चीज को खुद में शामिल किये बिना आपको शिक्षा की शक्ती नहीं दी जानी चाहिए आपको अनपढ़ ही रहना चाहिए यही सबसे अच्छा है क्योंकि शिक्षा को एक शक्ती देने के तौर पर देखा जाता था अगर आपको शक्ती दी गई है कि आप चीजों के हिस्से करें जो कि हमने आधनिक दुनिया के साथ किया है हर नई आने वाली वग्यानिक जानकारी और तक्नीक सबसे पहले वो मिलिटरी में इस्तिमाल होती है क्यों? मेरा देश बनामापका देश मेरे पिता मेरा बगवान आपके बगवान से बहतर है मेरे पिता आपके पिता से बहतर है क्योंकि एक बार ये बटवारा हुआ और आपको शक्ती मिल जाती है तो कुल मिलाकर होगा ये कि भद्देबन को बढ़ावा मिलेगा तो शिक्षा से पहले पहली चीज है ब्रह्मचर्या इसले 12-12 साल तक ये 100 चक्रों के साथ तालमेल में होते हैं जो लगभग 11-12 साल का होता है हर 100 चक्र पर आपके जीवन का चक्र बदल जाना चाहिए पहले 12-12 साल बाले अवस्था है जब आप उसे पार करें तो दूसरी शिक्षा और अनुशाशन की होती है उसे पार करने पर 24 साल की उमर में आप ये तह करते हैं कि आप परिवार में रहकर सांसारिक जीवन जीना चाहते हैं या आप आध्यात्मिक मार्क पर चलना चाहते हैं आपका चुनाव है सामाजिक मजबूरियों से नहीं हर व्यक्ति अपने गुणों के अनुसार अब अगर आप इस तरह से बने हैं कि विपरीद चीजें आपको अपनी ओराकर्शित कर रही हैं तब आप एक विवस्तित तरीके से उसे संभालते हैं आपकी शादी और बच्चे हो जाते हैं ये और वो होगा अगले 24 सालों तक आप ग्रहस्त आश्रम में हैं नहीं तो 24 पर आप सन्यासी बनना चुनते हैं यते होता हैं एक समय ऐसा था जब 30 प्रतिशत भारती आबादी सन्यासी बनने का चुनाव करते थे 70 प्रतिशत लोग ग्रहस्त बनना चुनते थे जो अपने आप में एक अच्छा जनसंख्या पर नियंत्रन था तो 48 की उम्र में आप ग्रहस्त आश्रम से बाहर आ जाते हैं ये जा चुका है है न? क्या आप इसे छोड़ सकते हैं? अगर आप इसे छोड़ते हैं तो ये तलाख होता है और तुरंथ ही आप किसी और को पकड़ रहे होते हैं दूसरा मकान बदलते हैं उस ढांचे को नहीं छोड़ते तो 48 पर आप 12 साल के लिए सन्यास लेते हैं तो परिवार के ढांचे को छोड़ते हैं क्योंकि अगर 24 साल की उमर में आपकी शादी होती है तो जब तक आप 48 के होते हैं, आपके बच्चे 20 साल के उपर के होते हैं हो सकता है वो इसे शब्दों में बोल न पाएं, पर वो आपको बाहर चाहते हैं या वो बाहर जाना चाहते हैं या आपको बाहर चले जाना चाहिए इन दिनों आप चुन रहे हैं कि वो बाहर जाएं, अमरीकी तरीका, लेकिन भारत में माता-पिता बाहर जाने का चुनाव करते थे, जब बच्चे 20-21 साल की उम्र को पार करते थे, माता-पिता बाहर चले जाते थे, ऐसा करना समझदारी है, तो पती और पत्नी जो 24 साल तक सा उन्होंने खुद को अलग कर लिया, सचेतन रूप से, इसलिए नहीं कि उनके बीच कोई जगडा हुआ, खुद को सचेतन रूप से अलग कर लेते हैं, और ऐसी संस्थाएं होती थी, जहां लोग अगले 12 साल तक अपनी आध्यात्मिक प्रक्रिया के लिए प्रयास कर सकते साथ की उम्र में, अब 12 साल की आध्यात्मिक साधना के बाद, जीवन के अनुभव को देखने के बाद, अब वो फिर से वापस आते हैं, पहली बार उन्होंने शारिरिक और भावनात्मक लालसाओं के लिए शादी की थी, इस बार उन्होंने पूरी तरह एक अलग कारण से फिर से शादी की, साथ पर एक शादी होती है, आज भी लोग एक चीज़ को बनाये हुए हैं, वो एक साथ रह रहे हैं और फिर से शादी कर रहे हैं, नई, नई, सिर्फ तभी जब आप 12 साल के लिए बाहर जाएं और फिर से वापस आएं, जागरुकता से, पहली बार जब आपकी शादी हुई थी, आप सचेतन नहीं थे, कुछ मजबूरियों के वज़ा से आपने शादी की थी, अब आप सचेतन रूप से ये कर रहे हैं, वो साथ आये और फिर विवानप्रस्थ में गये, अपने बच्चों या पोते-पोतियों के साथ रहने के लिए नहीं, उन आपको जागरूख होना चाहिए, जिन्दिगी में अलग-अलग पड़ावों पर अलग-अलग चीज़ें महतुपून होनी चाहिए, साथ का होने पर अगर आपके लिए वही चीज़ें महतुपून हैं, जो 18 में थी, तो इसका मतलब है कि आप अपने जीवन में कहीं नहीं पहुच रहे हैं, चीज़ों को बदलना चाहिए, और आपको अपने बच्चों को भी ऐसा बनाना चाहिए, जैसा कि यह है, अगर आप बस इतनी जागरूख तो आपने बच्चों में ले आएं, अभी वो जिस चीज़ से गोजर रहे हैं, वो बस एक दौर है, यह सब कुछ नहीं है, तो वो इसे ठीक से चलाएंगे, पर क्योंकि उस पल में, जब उनकी बुद्धी पर उनके हॉर्मून्स का कबजा होता है, तो वो सोचते हैं, यही सब कुछ है, अगर आप उनसे कहें, यह ठीक है, मैं भी इससे गुजरा हूँ, तुम भी इससे गुजर रहे हो, यह ठीक है, यह बस एक दौर है, तो यह जिन्दिगी के अलग-अलग पड़ाव हैं, बहुत कम उमूर में अगर वो इस ओर सचेत हो जाएं, तो वो इससे आज की बजाए कहीं जाधा बुद्धिमानी से निप्टेंगे, और लोग इतने मजबूर नहीं होंगे जितने की व सुआ है...